डॉक्टर जोसेफ मर्फी दी पुस्तक है, तो अड़े अवचेतन मांदी शक्ति, पहला लेक, तो अड़े अंदर बहुत वड़ा खजाना है, उनुँ हासल कर लें तो अनुबस अपने मांदियां अखां खोल के देखना है, तो अड़े अंदर रेमतां दा अतुल पंडार है जिस्विचो तुसी सुखमय, सम्रिद ते अनंद परपूर जीवन जियोंले लोडें दी हर चीज कड सक्देओ, कै लोग अपनी संभाव नानु एसले नी जान पोंदे, क्योंकि यो नानु अपने अंदर मोजूद असीम ज्यान ते अनंद प्रेम दे पंडार दा पताई न जाद के साचता ही है के सविचो तुसी अपनी मन पौंदी चीज कड सक्देओ, लोही दा चुम्ब की टुकड़ा अपने पार तों बारां गुणा ज्यादा वजन चुक सक्देओ, लेकिन जे तुसी योदे चुम्ब की गुन्नों हटा दियो, ता एक खंब भी ने चुक सक एको जड़ी चुम्ब की हुंदी है, वो आतम विश्वास्ते आस्थानल पर पूर हुंदी है, वो जान दिया क्यो सफल होन ते जितनले ही प्यादा होई हैं, दुजी तरहं दे लोको हुंदी है, जना चुम्ब की गुन्न नहीं हुंदी, वो बड़ी तादाद विच उड़ ते शंकावान अल्ला ब्रेज हुंदी हैं, समा उनती हुंदी हैं, जि मैं सफल नहीं होया ता की होईगा, किते मेरा पैसा डुब ना जाए, लोकी मेरा हासाव डाणगे, इस तरहां दे लोको जिन्दगी वेच ज्यादा अगे नहीं वद सकते, उना दा डर उनानों से थांते रोकी रखता है, जित्ते हुं हन, तुसी चुम्ब की व्यक्ती बन सक देओ, विशर्ते तुसी इतिहास दा सब तो वड़ा रहस समझलो, ते उस होते अमल करन लगो, इतिहास दा सब तो वड़ा रहस, मन लो कोई तो अडेकुलो, इतिहास दा सब तो वड़ा रहस पुछे ता तुसी की जवाब देओगे परमानूर जा ग्रहां ते पुझे पुझे पुलाडी यान ब्लैक होल नहीं इना विच्छो कुझ भी नहीं तब फेर सब तो वड़ा रहास की है इंसान इनू किते लब सकद है इनू कि में समझया जा सकद है तेज तो फाइदागे में ले आ जा सकता है जवाब बहुत सुख है इन रहास है तो अड़े अवचेतन मन विच प्रापत होन वली अदपुद चम्तकारी शक्ती यह उँ अंतली जगा है जिते ज्यादा तर लोग इसनी पाल कर दे हैं इसे कारण इन रहास बहुत कट लोगानू पता चल पौंदा है तो अड़े अवचेतन मन दी अदपुद शक्ती अवचेतन मन दी छुपी होई शक्ती दा प्रियोग करना सिख के तुसी अपने जीवन विच ज्यादा शक्ती दौलत से पुशी ते अनन्द पा सक दियो तो अनू इस शक्ती नू हासल करन दी लोड नहीं है ये ता तो अड़े विच पहला तो ही है बहर हाल तो अनू इस सिखना होएगा कि इनू इस ते माल के में कीता जान दै ये समझना होएगा कि तुसी अपने जीवन दी सारे पहलुआ विच इस ता पर्योग कर सको जेकर तुसी इस पुस्तक जिदितियां सोखियां तकनीकां ते पर क्रियावां दा पालन करोगे तो अनू लोडीन दी जानकारी ते समझ मिल जाएगी एक नमा पर काश तो अनू प्रेरत करेगा तुसी कर नमी शक्ती उत्पन कर सकतेओ जिस्ती बदोलत तुसी अपनियां अपनी सारीयां अश्यामाँ ते सुप्नियानू साकार कर सकतेओ इसे वक्त फैसला कार लोगे तुसी अपने जीवन नू पहला तो जयादा व्यापक महान सम्रिद तो अड़े अवचेतन दियां डूंगाईयां विट सार यां लोड़ी इंदियां चीजां बारे असीन ग्यान शक्ती ती अपूर्ती दा पंडार है। तो अड़े अवचेतन मान विट मौजूद असीम ग्यान तोनू हर उचीज दा सकते चीदी तोनू कदी वी किते वी लोड़ होए। अदर्श अभिव्यक्ति ते सही जगादारा खोल दाएगा। तो अड़े अवचेतन मान दी बुद्धी मानी नाल तुसी अदर्श जीवन साथी नू अकर्षत कर सकते। सही बिजनस पार्टनर जा सही योगी नूवी ये तोनू दौलत मंद बनंदारा दस सकती है। ये तोनू वित्ती तोरती अजाद भी बना सकती है। तान जो तुसी अपनी दिली इच्छा नुसार बनो करो दे रहो। विचार, पावना, शक्ती, परकाश, प्रेम ते सुंदरता देस आंतरक जगत नू लबना बहुत अड़ा बुनियादी अधिकार है। इस शक्तियां अद्रिश लेकिन बहुत शक्तिशाली है। तो अड़े अव चेतन मांच हर समस्या दा समाधान ते हर नतीजे दा कारण होंदा है। जदो तुसी अना छुपियां हुएं शक्तियां दा परियोग करना सेख लाओगी। तो तौनू बहुलता, सुरख्या, खुशी ते नियंत्रण वदा अणवास दे। लोडीन दी शक्ति ते बुद्धी माननी मिल जाएगी। मैं आप अव चेतन दी शक्ति नू देखे आये। शक्ति नल में आप अपाजान नू पूरण सेत मंध हुंदे देखे है। अव चेतन मंदे सहारे उननाने खुशी सेत ते अनन्द दियां पावनावानू हकीकत वेच बदलिया। यकीनन तो अड़े अव चेतन वेच एहो जी चम्तकार उपचारक शक्ति है। ज़िके परिशान दिमाग ते टुटे हुए दिल दा इलाज कर सकतिये। ये तो अड़े मस्तिक्षनों दी जेल दा दर्वाजा खोलके तो अनू अजाद कर सकतिये। ये तो अनू हर तरां दे पौतिक ते स्रीरक बंदनां तो मुक्त कर सकतिये। कार्जकारी अधार दी लोड। जे तुसी किसे भी खेतर प्रगती करनां चौन देओ, ते दे लिफ पहला ते लोडीन दा कदम है। तो अनू एक सदीवी कार्जकारी अधार वकिंग बेसेज दा पता लोना पाएगा। अपने अव चेतन मंदी कार्जविदी चे निपुन बढ़न लई तो अनू एदे सिदान तानू समझणा होत पाएगा। ताई तुसी एदियां शक्तियां दा इस्तेमाल करन समय जान पाऊगे के तो अनू केड़े नतीजे मिलनगे। तुसी जेड़े विशेश जेड़ियां विशेश निशानियां नू हासल करनाँ चौन देओ, उना नू तुसी एना शक्तियां दी मददनाल साकार कर सकतेओ। कई सालां तक मैं केमिस्ट दा काम कीता, अपने शुरू आती दौर्च मैं सिख्या के जदो तुसी हाइड्रोजन दे दो परमानू आं ते ऑक्सीजन दे एक परमानू नू मुलाँ देओ, ता नतीजे वज़ों हमेशा पानी हुन दे, कदे कदाई जा अक्सर नहीं, हमेशा जदो तुसी आक्सीजन दे एक परमानू ते कार्बन दे एक परमानू नू मुलाँ देओ, ता कार्बन मोनोकसाइड ना दी, जहरीली गैस उत्पन हुन देओ, लेकिन जे तुसी आक्सीजन दी एक होर परमानू जोड देओ, ता तो अनू कार्बन डाइकसाइड मिल जान जड़ी प्राणियां ले हानी रहते पॉदियां ले जीवन दाई हुंदी है। ये सदीवी ते ना बदलन वाले तत थान इनानुवसी सिदान्त केंदी है। कम करंदी द्रिष्टी नाल तो अड़े आप जेतन मन दी सिदान्त केमिस्ट्री विजिक से गणेत दे सिदान्तां तो उवक्रे नई हान। जे तुसी रसायने की आपतेक शक्तीयं दा प्रियोग करनां चौंदी हो तो तौनु इना खेतना दे सिदान्ता नू सिखना होएगा इसे तरह जे तुसी अपने आप चेतन मन दी, शक्ती दा परियोग करना चाओंदे ओतो तो तो नूँ इदे सिद्धांता नूँ सिखना पैगा। आम तोर ते इस सिद्धांत नूँ सारे सविकार कर दे हन, पाणी अपना स्तर आप लब लन्दे, एक सदीवी सिद्धांत है, ये हर जगा, हर समा, पाणी ते पाणी वर्गे सारे द्रवाउं ते लगू हुंदे, प्रचीन मिसर दे लोखेनू इस सिद्धांत नूँ जान दे इदा परियोग उनने महान पिरम इंडा दी नीनू अधर शुरूप्च सम्तल बनाउन चकीता सी, अजवी सिंचाई तंतर तो लेके हाईड्रो एलेक्रिक पावर स्टेशन बनाउन वेले इंजिनियर इदा परियोग कर दे हन, जाये सिदांत लोग, गर्म होन ते पदारत फ तै फैलेगा, चाहे स्टील चीन इंग्लेंड पारत विच होवे जा प्रित्वी दा चक्कर ला रहे पुलाडी यान विच, गर्म होन ते पदारत फैल दा है, एक सदी भी साच है, ये भी एक सचाई है, कि तुसी अपने अब चेतन मानुते जो चाप छड़ देओ, ओ हालात अनभुते कटना दे रूप्च व्यक्त होन दी है, तुड़ी प्रार्थना दा जवाब मिल दा है, क्योंकि तुड़ी अब चेतन मान दी शक्ती दा सिधान्त है, सिधान्त यानि यो तरीका जिस नल कोई चीज काम कर दी है, उदारन वज्जों, बिजली दा एक महत्ता पू अनु नहीं बदन दे, तुसी एस सिधान्त लाहा लें देओ, प्रकिर्ती देनाल सहीओ करके तुसी अद्पूत खोजान्त या विश्कारानों साकार कर देओ, जड़े मनुखतन वनांत तरीके अनल सुख परदान कर दे है, तो अड़ाव चेतन मन सिधान्त है, ये विश्वास दे नियम उते कम कर दे, तो अनु जानना पहेगा कि विश्वास की है, तिक्यों तिक्यों में कम कर दे, बाइबल, सौखे, स्पष्ट ते सुन्दर तरीके नल दस दी है, जो भी इस पहाड नु कहेगा तुसी हट जाओ, सुमूंदर चे चले जाओ, तो अपने दिल चे शंकानी करेगा, बलके विश्वास रखेगा कि जो उकेंदा है, अवश होएगा, तो अड़े मन दा नियम विश्वास दा नियम है, यदा मतलब है, तो अड़े मन दी कार्जविदी वेच विश्वास करना, अपने विश्वास दे विश्वास करना, अपने मन दा विश्वास और कुझ नी तो अड़ी मस्तिक्ष दा विचार है। सलामा अंद विश्वास सां ते डरनू सविकार करना बंद कार देओ। सदीवी साचते जीवन दियां उना सच्चायां ते विश्वास करना शुरू कार देओ। जिडे कदिवी नी बदल दे। एस मोड ते पॉंचन तो बात तुसी अग्गे उपर ते ईश्वरवल वदन कोगे। जिडे लोग इस पुस्तक नो सुननंगे अव चेतन मांदे से दांताओं ते आस्था देनाल अमल करनंगे। विज्ञानक ते कारगर प्रार्थना करन दी काबलियत हासल कर लेंगे। अपने लेवी ते होरां लेवी। तो अड़ी प्रार्थना दा जवाब किरिया ते प्रती किरिया दे सदीवी नियम दे अनुसार ही मिल दे है। विचार अंतरीव किरिया है। प्रती किरिया तो अड़ी अप्चेतन मांदा उजवाद है। जिडा के तो अड़ी विचार दी प्रकिर्ती नाल मेल खान दे है। अपने मननू सेत मन्द सुक शांती ते एक स दोस्पष्टी खास कारजगौरी हिससे हन इनकी धून दा कारजवन्ड मस्टेक्ष्टी सारे विद्यार्थियान। चंगी तराम पत हैं तो अडे मस्टेक्ष्टी इनक दूजेतू असूलन वककरी हन। इना दुन्ना दे अपने खास गोणते शक्तिया हान, जेडियां के इकदुजेतु वखरिया हान। मस्तेक्षते इना दुन्नो कार्जा मिच अंतर करनले, कई नामदा प्रियोकिता जान्दा, जेवे वस्तुनेष्ट अब्जेक्टिव, व्यक्तिनेष्ट सब्जेक्टिव, मन चेतन ते अवचेतन मन, जागरत ते सुत्यमन, सताई ते डुंगा सुरूप, स्वयच्छत, ते आणिच्छत, मन पुरिष्टे इस्त्रीमान आद, ना चाहे, नाम चाहे, जो विदिता जाए, इस नाल मस्तेक्ष दे मूल्द्वयदा पताल चल्दै, इस पूरी पुस्तक वेच, मस्तेक्ष दे दो हिस्याली, चेतन मतलब कांशियस ते अवचेतन मतलब साबकांशियस मन परियोग करांगे, जेतो उनुँ दुजे शबद सोखे लग दे है, तो तुसी उना दा परियोग करलो, महत्तपूरन शुरुवाती गल्ली है, के मस्तिक्ष दी इस द्वयद प्रक्तिर्थी नुँ पहचान ले आजाए, सविकार वी करले आजाए, चेतन अते अवचेतन मन तो अड़े मस्तिक्ष दे, दो तरफा कार जानु जानन दा एक अदपुत तरीक है, के तुसी इस नुँ बगिच्चा मल लो, तुसी मल ली हो, तुसी अपने अवचेतन मन्च हर दिन विचार दे बीज बो रहे हो, ज्यादा तर समान तो अनु ए एसास ही नहीं हुंदा के तुसी इंज कार रहे हो, क्योंकि बीज तो अड़ी आदतन सोच ते अदारत हुंदा है, जहो जा तुसी अपने अवचेतन मन्च बीज दियो, तो अनु अपने सरीर दे हालात तां विच उही जे फसल कटनी बेंदी है, कल्प ना करो, तो अड़ा अवचेतन मन्च उपजा तक यह तो अनु अजीर दे फसल मिल सकती है, हर विचार एक कारण है, हर हालात एक नतीच है, एक कारणा करके यह लाजमी है कि तुसी अपने विचारां दे काबू रोखो, सिर्फ इसे तरही इच्छत हालात मिल सकती है, इसे विड़े शांती, खुशी, सही कम, सदपावना सम्रिदी दे विचारां दे बीज बीजने शुरू कर देओ, शांती ते विश्वास नालेना चीजां भारे सोचो, अपने चेतन, तारकिक मन्च इनानु पूरी तरां सविकार करो, इना अध्पुत विचार बीजानु अपने मस्तेक्ष दे बगीचे च बीज दे रहो, तो अमंग सद पावना पूरण, शांती पूरण हुंदे यांत, तोडे अविचेतन दी जादूई कार्जकारी शक्ती प्रतिकिरया करेगी, ये उस विचार ली लोडीन दे हाला ते ठीक महाल दी उसारी कर देगी, अपने विचार प्रिकिरयावानू कबू करन तो बाद तुस किसे भी समस्या जा मुश्कल अपने अविचेतन मांदी शक्ती दा प्रियोग कर सकते हो, असल तुसी जान दे भुज़दे होई, उस असीम शक्ती ते अत्तोट नई मांदे नालसा ही योग कर रहे हो, जडे सारी यांची जांते लगू हुंदे हैं, अपने चारे पासे वे आरहाल, ज्यादा ग्यानी लोग अपनी अंदरली दुनिया चुझेओं दे हैं, उननों यह ऐसास है, जड़ा तो अड़ा भी होएगा कि अंदरली दुनिया तो ही बारली दुनिया उत्पन हुंदी है, तो अड़े विचार, पावनावां ते सुपने, तो अड़े अनभव दे जनखान, आंत्रिक मन ही एक मातर रचनातमक शक्ती है, बारले संसार्च तोन जिन्यावी चीजा मिल दिया है, उसार यह अपने-अपने मन दे अंदरुनी संसार्च उत्पन केतिया हुंदी है, पावे तुसी एक काम चेतन तोर्थे केता होवे, या चेतन तोर्थे, तुसी बारली स्थितियानों बदलना चाउंदेओ, तो थो अनो नो थे कारणा नो बदलना पाएगा, ज्यादा थर लोग प्रस्थितियान ते स्थितियान आलसंगर्श करके उना नो बदलन दी कोशिश करते है, इस समाते मेनत दी प्यंकर बरबाद दी है, वो यह नही दे तरिकाओ टांग जिस नाल तुसी उनू पर दियो, कारना नू बदल दियो, नतीजी अपने आप बदल जानगी, ए इनना ही सोख है, असी सारे असीम दौलत दे अथास मुंदर चरन्या, तोड़ा अवचेतन मन, तोड़े चेतन विचार आम प्रती बड़ा सम्वेधन शील हु जे तुसी सांचे नू ज्यादा सकरात्मक बना देओ, तोड़े असीम उर्जा तोड़े असीम उर्जा ज्यादा मुझापवाद मिल सकते हैं, एस पुस्तक विच हर दियाए सच्चे ते परसंगक उदारन देके दस्ता है, कि तुसी अवचेतन मन दे नहीं मानू, किस तना लगू कर सकते हैं, जा तुसी अना तक्निक कांदा प्रियोग करना सिख लोगे, ता तुसी गरीबी दी बजाए, अमीरी, अंध विश्वास्ती अग्यान दी बजाए, बुद्धी मानी, आंतरिक संगर्ष दी बजाए, शांती, असफलता दी थां, सफलता, दुख दी जग और दान हो सकते, ज्यादा तर महान विज्ञानका, कलाकारा, कवियां, गाएका, लेहका, ते अविश्कार कानों चेतन, ते अव चेतन, मंदी कार्जविदी दी, दुण गी समझ सी, एसे करके आँ अना नो अपने निशाननी हासल करन दी, शकती मिले, इक वर महान अपेरा गायक इन रिको के रुस सो स्टेज ते जानतो कबरा रहे सी, डर दे मारे उना दे संग दी दियां मास पेशियां आप कड़ गई गया, इंज लाग रहे सी जमें उना दे वाक तंतु आनू लकवा मार गया, वो बिकार हो गए हो, उस्टेज दे पिछे गायक दी पुशाग पा सारी लोग मेरे उत्ते हसन गे, मेरा कैरियर खतम हो गया, वो अपने ड्रेसिंग रूम चे जान ली मुडे, तादी अचन चे ती रुक्के ची के, निका मैं मेरी अंदर दे वड़े मेंदा संग कुटंदी कोशिश कर रहे है, वो दोबारा स्टेज वाल मुडे ते तन के सारी के, वो रोड़े होगे, वनाने निके मेरी अदेश देता, बार निकल जाओ, वढ़्डा में घाना क्याँ ताँ, वद्रे में तोव में, करूछाऴशा मतलब, अपने अवजेतन मांदी, अशीम शक्तियां तो बुद्धि नाल से, वो चिकन लगे, बार निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, वड़ा मैं गौनवड़ा है। अब जेतनमान ने प्रती किर्या कर देया, उना दे अंदर असीम शक्तियानों मुक्त कर देता। समा उनते उस्टेज उते गए थे उनाने शांदा टांग नाल गाया, जिस नाल सुरूते मंतर मुक्त हो गए। तुसी हुनताई जो सिख्या है, उस नाल तुसी समझ सक देऊ, किरूसो मस्तिक्ष दे दोस्तरानों समय देसी, चेतन जान तारकेक स्तर ते अवचेतन जान अतारतिक स्तर। तो अड़ाव चेतन मन प्रतिकिरया शील है, ओ तो अड़े विच्छाराँ दी प्रकिर्ती दी अनुरूप प्रतिकिरया करदा है। जदो तो अड़ा चेतनमन के रूसे दा निकाम में डर चेंता ते तनाव नाल परया होँदये तो अड़ा अव चेतनमन वड़े में चिन्दकार आत्मक पाव परवाहत होणी हो लगदिये। ए नकार आत्मकपाव चेतन मान चे देश्यत दुचिती ते निराशा पार देन देये। जदों तो अडे नाल एस तरह होवे ता तुसी भी महान के रुस्यों दे उदारंते अमल कर सकदे। तुसी द्रडता ते पूरे अधिकार नाल अपने वदीक डूंगे मान चे उत्पन अत्तार केक पावानू कह सकदे। चिपर ओ, शांत हो जाओ, मैं का बुविच्छा तो अनू मेरी हुकमादी पालणा करनी पहेगी। तुसी मेरी हुकमादी पालणा करनली मजबूरू तुस तुसी अपने वदीक डूंगे शुरूप दी अत्तार केक पावनामानू द्रडता ते अधिकार नाल ए बोलोगे। ता नतीजा देखके तुसी किल्ले जाओगे। तो अड़ा मन, शांती ते सद पावनाल परिया जाएगा। अवचेतन मन, चेतन मन दे अधि इंड्रेंद कार्ज विदी दा वड़ा अंतर, चेतन मन समुन्दरी जहाज दा कप्तान है। वो जहाज नू देशा देदे, वो इंजन रूम दे लोकान वा देश देदे, ताहीं वो बाइलर यांतरां ते बाकी उपकरना नू कबूज कर दे हन। उन्हों पता नहीं हुंदा क्यों कि थ एतने मतुके जा रहे हन। वो तो सिर्फ कप्तान देश दा पालन कर दी हन। जेकर कप्तान कमपस दे बाकी उंतरां दे आर दे गल्त जिन्दोश पूरण हुकम जारी कर दे। जहाज चट्टानान नुम टक्रा सकतार بنा म्जबूर हन। क्योंकि वो बॉस है, क्योंकि उन्हों पता होनां चाहिदा है क्यों की कर रहे हैं, येसलिए इंजन रूम दे लोग कप्तान नल बैस नहीं करती। जां पल्ट के कुछ नहीं कहनदे, उता बस चुप चाप उना दी हुकमा दी पालनां कर दी हन। कप्तान अप्णे जहास दा मालिक होन थै ती बाकी लोग उधिया देशा वाध्या योजा शार ब contest. चेतन मन तो अड़े विश्वास्ती अनुमाना दियता आर्थी आदेश दिन्दे, तो अड़ाव चेतन मन चिप चाप उना आदेशानू मन लन्दे, ए आदेश उते स्वाल नहीं करदा, जाएनी पुछदा क्यों किस अदार्थी दित्ते जा रहे हैं, तो जे तुसी अपने आपनों बार बार कौँ, मेरे कुल इस चीजनू खरीदधन देली पैसे नहीं हान, तो अड़ाव चेतन मन तो अड़े गलनू मन लन्दे, वे सुनिश्चित करदन दे, कि तो अड़े कुल तो अड़े मन पौंदी चीज खरीदन लई, कदे पैसे नहीं, तो जदों तुसी जदों ताइत तुसी एक केंदे रहोगे, मेरे कुल इस कार चुटिया, उस कार लई पैसे नहीं हान, तो तक तो अड़ाव चेतन मन तो अड़े अदेश्यां दी पालना करदा रहेगा, तुसी जीवन चेना चीजानू कदे भी खरीद नहीं पाऊगे, तुसी सोचोगे के हुजया, एहो जया हालातां कारण होया है, तो अनुए लगेगा ही नहीं, के तोड़े अपने नकारात्मक विचारां कारणी हालात तुसी आप बनाई है, पिछले क्रिस्मसी वुद्धे नीना डबलीव नादी क कुड़ी, जड़ी दखनी कैलिफोनिया उनिवस्टी दी व परवारनाल छुटिया मनोन जानवाली सी, जदो नीना एक दुकान दे कोड़ो लंगी, तो अधी नजर डिस्प्ले विंडो ते रखे हुए एक सुन्दर स्पैनिश लेधर बैग दे पई, उन्हें उन्हों हसरत परी नजरनाल तक्क्या, फिर मुल देख दे सारी ओ दे मु पुरा ना होन देओ, एनू एकदम उल्टा के सकार आत्मक कर देओते तो अड़े जीवन चम्तकार हो जाएगा, कच दे पार पाए बैग नू को उर्दयाओने क्या ए बैग मेरा है, ए विकरी लेए, मैं मानसिक तौर ते सभीकार कर दियां कि ए मैनू मिलेगा, ते मेरा नाने उनू खोलिया, उत्थे उही लेदर बैग सी, जीनू उने दुपैर नू देखिया सी, ते अपना मन लेया सी, उने अपने मननू उमीद नाल पार लेया सी, एस तरा उने एस मामले नू वदी एक डूंगे, मन पाव अब चेतन मांच पोचा देता सी, जीदे को ददी शक्ती सी, बाद वीच नीना ने मैंनू दस्या, मेरे कुडोस बैग नू खृदन जोगे पैसे नई सन, लेकिन ने दे बावजू दो मैंनू मिल गया, उन मैं जान गई, कि मैंनू तान ते बाकी चीजां के थो मिलन गया, उस सारा कुछ मैंनू अपने अंदर ले सदी भी खजाने तो मिलेगा, उस ते अब चेतन ने किमे प्रतिकरिया किती, कुछ मैंने पहला मैंनू रूथ ए ना दी कि मैला दा पत्तर मिलिया, जिसने मेरे पाशन सुने सी, उनने लिखिया सी, मैं पचातर वर्यां दी कि विद्वा हां, मेरे बच्चे वड़े होन तो बाद बार चले गई हैं, मैं एकली रह रहे हैं, सोशल स्क्योटी ते थोड़ी ये पंशिन होते गुजारा कर रही सी, मेरा जीवन बड़ा व्यार्थ ते निराशा पूरन सी, फिर मैंनू अब जेतन मन दियां, शक्तियां होते तो अडपाशन ग्याद आया, तुसी क्या सी? दोह मैं बार बार पूरी पावना नाल दोहरान लगी, कोई मैनू चांदा है, कोई मैनू प्यार करदा है, मैं व्यादता हां ते मेरा पती द्यालू प्रेम पूरन ते अधियातमक मान सिकता वाला है, मैं सुरख्यत ते सुखी हां, मैं तकरीबन दो हफ्तियां तक हर देने गाल क वो मेरी प्रार्थना दा दर्श ज्वाब सन एक अफ्ते दे अंदर ही उनाने मेरे सामने व्यादी पेश कश कीती। एस वेले असी यौरप वेच हनिमून मन आ रहे हैं। मैं जान दियां कि मेरे अफ्चेतन मान दी बुद्धी मता ही सानों दोहानों एना नजदीक लियाई है। रूथ ने पाया कि खजाना उदी अंदर सी, उदी प्रार्थना उदी दिलनों सची लगी। ते उदी सकारात्मक्ता उदी अफ्चेतन मान च उतर गई। जेडी रचनात्मक्सादन है। जिस पल उने द्रिरता नाले तस्वीर देखी, उदी अफ्चेतन मान ने अकर्षन दे नियम राई जवाब खोज लिया। बुद्धी माननी ते स्यानपनाल परे अफ्चेतन मान उनू ते उदे नमेपती नू इको वरी नाल लाया। तुसी इस बारे जरूर सोचो। जेडियां वी चीजां सचियां हन, जेडियां वी चीजां इमानदार हन, जेडियां वी चीजां नियापूरन हन, जेडियां वी चीजां शुद्ध हन, जेडियां वी चीजां प्यारियां हन, जेडियां वी चीजां चंगियां हन, जे कोई आस था है ते जेकर कोई शिलाग है ता इना चीजां बारे सोचो याद रखन लाइक विचार पहला खजाना तो अड़े अंदर है अपने दिली अपने दिली इच्छा दा ज्वाब अंदरों खोजो दूसरा सारे युगां दे महान व्यक्तियां दा महान रासे इहे सी कि उना विच अपने अवचेतन मन दी शक्तियां आल संपर्क करन तो अना नू मुक्त करन दी योगता सी तुसी विएंज कर सकते हो तीसरा तो अड़े अवचेतन मन को सार्या समस्यामां दा जवाब है जे तुसी सोन तो पहला अवचेतन मन नू कोऊ मैं स्वेरे छे वजे उठना जोना ते ए तो अनू ठीक समेते जगादन दा है चोथा तो अड़े अवचेतन मन तो अड़े शरीरदा निर्माता है तो अड़े उपचार कर सकते हैं हर रात अदर्श से दे विचारानल सौन जाओ ते तो अड़े वफादार सेवक पाव अवचेतन मन तो अड़े अदेश प्रिस्थिती इक नतीजा है। प्रिस्थिती इक नतीजा है। प्रिस्थिती इक नतीजा है। प्रिस्थिती इक नतीजा है। जीवन दा नियम विश्वास दा नियम है। विश्वास तोड़े मस्तिक्ष दाइक विचार है। उना चीजांच विश्वास ना करो। जिडियां तोनु नुकसान जा थट पोचान। अपने अवचेतंदी शक्तियांच विश्वास करो। ए विश्वास रखो। क्यों तोड़ा उपचार करनेगे। प्रेरत करनेगे। शक्ती शालीते सम्रित बनोणेगे। तोड़े विश्वास देयानु रूपी तोनु मिलेगा। दस्वास अपने विचारानु बदल्लो। तोड़ी तक्दीर अपने आप बदल जाएगे। तन्वास